हेलो दोस्तों, सभी को गुड मॉर्निंग। जैसा कि फ्रेंड आज हम लोग क्लास करेंगे, आज का हमारा करंट अफेयर का MCQ आ चुका है, तो अब हम लोग करेंगे आज का MCQ। और आने वाले एग्जाम में आपका इस MCQ के द्वारा जो भी एग्जाम होंगे पीटी के लिए बहुत स्पेशल होने जा रहे हैं। तो जैसा कि देखेंगे, पहला हमारा क्वेश्चन है कि हाल ही में जारी जो किया गया IUCN के रेड लिस्ट जो डेटा आई है अपडेट, इसमें बताया गया है कि मीठे जल की कितने प्रतिशत मछलियाँ जो हैं विलुप्त होने के कगार पर हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा 25%। ये बताया गया है IUCN के डेटा में बताई गई है कि लगभग 25% मछलियाँ जो होंगे वह अपनी, अ, विलुप्त के कगार पर लगभग 25% मछलियाँ हो चुके हैं। वहीं यूनिड्रोइट, यूनिड्रोइट एक इंडिपेंडेंट एक संस्थाएँ हैं जिसमें कहा गया है कि यूनिड्रोट के लिए चुनी गई पहली भारतीय महिला कौन बनी, तो इसका जवाब हो जाएगा उमा शेखर जी। उमा शेखर जी यूनिड्रोइट के पहली भारतीय महिला चुनी गई हैं। तीसरी हमारी जो क्वेश्चन होगा वो तीसरी क्वेश्चन है कि हाल ही में किसने मेक फॉर इंडिया, देखेंगे मेक फॉर इंडिया कृत्रिम एआई यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का अनावरण किया है, तो ये हो जाएंगे भावेश अग्रवाल जी, यानी सेकंड भावेश अग्रवाल इसके आंसर हो जाएंगे। चौथे में देखते हैं हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार चालू वित्त वर्ष में भारत का शुद्ध प्रत्यक्ष कर संग्रह कितना हुआ। शुद्ध मतलब हुआ हमारा नेट, यानी नेट जो हमारा बिहार भारत सरकार का जो टैक्स कलेक्शंस हुआ या शुद्ध टैक्स कलेक्शंस कितना हुआ है, ये हमारा क्वेश्चन पूछ रहा है। तो शुद्ध टैक्स कलेक्शन हमारा हुआ है तेईस पॉइंट चार प्रतिशत, ट्वेंटी थ्री पॉइंट फोर प्रतिशत। हाल में किस देश के सुल्तान ने 3 दिवसीय भारत यात्रा पर पहुंचे? सुल्तान, इनके बारे में आप सुने होंगे कि ये बहुत भारतीय प्रधानमंत्री के फैन भी हैं, तो यह है ओमान, यानी बी इसका आंसर हो जाएगा। हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार किस राज्य के 30% से अधिक आबादी या 30% से अधिक बच्चों में डेंगू पाया गया है? तो ये भारत के सबसे, अ, कह सकते हैं एजुकेशंस में सबसे आगे जो हमारा राज्य है केरल, तो केरल में लगभग 30% से अधिक बच्चों में डेंगू जैसे समस्याएं पाई गई है। हाल ही में किस देश द्वारा प्रदत्त सेवा मुक्त किए गए जहाज को भारतीय सेना पुनः अपने में शामिल करेगा? तो हमें पता है कि मालदीव के साथ हमारी अभी बन नहीं रही है और मालदीव को जो भी भारत ने दिया है वो ज़्यादातर रिटर्न करने की प्रोसेस में है, तो इसका आंसर मालदीव हो जाएगा। और मालदीव से जो भी हमारी जहाज आ रही है तो है ना, उसे भारत सरकार जो है उसे अपने में पुनः संलिप्त करने की कगा-, अ, मतलब ल-, जा-, लगाएगी। और आपको ये भी मैंने बताया था कि मालदीव जो है हाइड्रोग्राफिक सर्वे एग्रीमेंट जो हुआ, हाइड्रोग्राफिक सर्वे जो एग्रीमेंट हुआ, इससे भी वो अलग हो चुका है। और भारत सरकार ने मालदीव से 75 जो हमारे भारतीय सैनिक थे इसे भी भारत सरकार ने रिटर्न मंगा लिया है, ठीक है। और रिलायंस जियो के बारे में बताया था कि जो रिलायंस जियो है वो, अ, खासतौर पे यदि हम बात करते हैं, अ, मालदीव की, तो वो उन्होंने वहाँ पर अपना स्पीड ऑप्टिकल फाइबर केबल जोड़ने के पूरा कार्य कर रही है, ठीक है। हाल ही में किसके द्वारा स्वदेशी जलवायु पूर्वानुमान प्रणाली विकसित की गई? तो इसका जवाब होगा I I T M Pune. I I T M Pune हाल में किसके द्वारा स्वदेशी जलवायु पूर्वानुमान प्रणाली विकसित की गई है? पहले ही जलवायु से रिलेटेड जो हमारे मैसेज दे दी वो I I T M, I I T M Pune का नाम आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल में किसने I T F विश्व, I T F विश्व चैंपियन पुरस्कार 2023 जीता? तो I T F दो, दोनों इसमें नाम आ जाएंगे, नोवाक जोकोविच तथा आर्यना सर्बालेंका, यानी ए और बी दोनों, इसलिए आंसर इसका हो जाएगा सी। हाल में आई रिपोर्ट के अनुसार किस देश के ई रिटेल यानी इलेक्ट्रॉनिक रिटेल बाजार 2028 तक 160 अरब डॉलर को पार कर जाएगा? ध्यान देंगे, 160 डॉलर अरब पार कर जाएगा। तो इसका आंसर हमारा होगा प्यारा भारत। चूँकि हम मैं बता दूं कि मलेशिया ने भारतीय नौ नागरिकों को वीजा मुक्त प्रवेश दिया है, पता होना चाहिए मलेशिया जो है भारतीय को, अ, वीजा मुक्त उन्होंने प्रवेश दिया है। अब भारत सोशल मीडिया के लिए सख्त आयु सत्यापन योजना भी अभी बना चुकी है, है ना। और 2023-24 में रिकॉर्ड हम कहेंगे कि लगभग इकतालीस चार इकतालीस हज़ार दस, आप कहेंगे इकतालीस हज़ार दस पेटेंट भी भारत ने अभी तक करा चुके हैं। और इसके तहत भी आप कह सकते हैं भारत लगातार तीसरी बार अभी ए आई बी डी, ध्यान देंगे ए आई बी डी का अध्यक्ष भारत तीसरी बार भी चुना जा चुका है। और भारत जो है आई सी सी तीनों फॉर्मेट में नंबर वन बना हुआ है। तो इस तरह की चीज़ें हैं, थोड़ा सा भारत से रिलेटेड कुछ चीज़ों को हमें याद कर लेना चाहिए। उसके बाद हाल में सत्रहवें रयान अंतर्राष्ट्रीय सत्रहवें रयान अंतर्राष्ट्रीय बाल महोत्सव 2023 का उद्घाटन कहाँ किया गया? जवाब हो जाएगा दिल्ली, नई दिल्ली में इसकी अभी उद्घाटन किया जा चुका है। हाल में आईएमएफ यानी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड किस देश की अर्थव्यवस्था को स्थिर करने के लिए 33.7 करोड़ डॉलर देगा? चूंकि हमको बता दूं कि इसके लिए भारत ही गुजारिश भी किया था, तो इसका जवाब हो जाएगा भारत का एक पड़ोसी देश जिसका नाम है श्रीलंका, जो आर्थिक संकट से अभी भी जूझ रहा है। तो इससे श्रीलंका को आपको मैं बता दूं कि भारत और श्रीलंका के बीच में मित्र शक्ति, याद रखिएगा, भारत श्रीलंका के बीच में मित्र शक्ति हमारा सैन्य अभ्यास चलता है, है ना, जिसको आप संयुक्त अभ्यास भी कह सकते हैं। और फीफा ने श्रीलंका के फुटबॉल महासंघ के प्रतिबंध से हटा भी दिया है। बाय the way exam में आ जाए, फीफा जो है श्रीलंका को फुटबॉल महासंघ पे जो प्रतिबंध लगाई तो वो हटा दिया है। और श्रीलंका की एक महोत्सव मनाई जाती है, ठीक है, जो वहाँ कहा जाता है कैंडी एसाला पेराहेरा। और अभी वर्तमान में देखा जाए तो भारत ने श्रीलंका को डिजिटल पहचान परियोजना के लिए लगभग देखिएगा ना तो 45 करोड़ रुपए की वित्तीय यानी फिनेंशियल मदद भी किया है। तो इसकी जवाब जो हो जाए I am F तैंतीस पॉइंट सात करोड़ रुपया का जो भी मदद के रूप में दे रहा है अर्थव्यवस्था सुदृढ़ करने के लिए, इसका जवाब हो जाएगा श्रीलंका।
हाल में आई एसबीआई की रिपोर्ट, एसबीआई की रिपोर्ट के अनुसार कब तक महिला मतदाताओं की संख्या पुरुषों से अधिक हो जाएगी? 2029 बताया जा रहा है। एसबीआई के जो रिपोर्ट आई उसमें बताया गया 2029 तक भारत में मतदाताओं की यदि बात करें तो एक तरफ मेल हो जाएंगे, फीमेल, तो फीमेल जो हो जाएंगे वो ज़्यादा जनसंख्या इनकी हो जाएगी पुरुषों की अपेक्षा। अगला हमारा क्वेश्चन देख सकते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारी, हाल में किस देश ने तैंतीस, हाल में किस देश ने तैंतीस देशों के नागरिकों के लिए वीजा आवश्यकताओं को समाप्त कर दिया? ये जवाब हो जाएगा हमारा ईरान, यानी ईरान हो जाएगा। ईरान ने, और एक चीज़ और याद रखेंगे कि ईरान ने मुहाजिर दस ड्रोन का उद्घाटन किया है। यहाँ पर एक है मुहाजिर, याद रखिएगा मुहाजिर, ठीक है, तो मुहाजिर एक टेन इसका है, तो ये मुहाजिर टेन एक ड्रोन है, इसको इन्होंने उद्घाटन किया है। उसके बाद ईरान एससीओ का नया स्थायी सदस्य बन गया। एससीओ जो है उसका स्थायी सदस्य कोई बना है, राष्ट्र नया बना, तो उसका नाम है ईरान। तो ये चीज़ों को हमें याद रखना होगा। और ईरान ने दूसरा सैन्य उपग्रह भी नूर टू भी इन्होंने लॉन्च किया है, नूर टू, तो मे भी ये भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। एक लास्ट हमारी क्वेश्चन आज की होगी, हाल में आईएनएस कर कदमत लंबी दूरी ऑपरेशन के लिए कहाँ पहुँच गया है? तो यह अभी फिलीपींस पहुँच चुका है। तो दोस्त कैसा लगा आप अपने कमेंट सेशन में ज़रूर बताएं। फिर हम अगले क्लास में इसी तरह अगले सुबह आपके करंट अफेयर से अपडेट करूंगा। तब तक के लिए नमस्कार।